हडियाना के चर्चित पहलबान विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया आज कॉंग्रिस पार्टी में शामल होनी के लिए दिल्ली पहुँच चुके हैं बजरंग पूनिया ने मीडिया से बातशीत में इस बात की पुस्टी की है कयास लगाए जा रहे हैं कि दोनों कॉंग्रिस अध्यक्ष मलीकार जुन खड़गे से भी मुलाकात कर सकते हैं सूतरों के अनुसार विनेश फोगाट हडियाना विदानसबा चुनाम में जिन्द के जुलाना से चुनाम लड़ सकती है हाला कि उनकी चचेरी बेहन भवीता फोगाट को भाजपा से टिकेट ना मिलनी के बाद दादरी सीट का विकल भी उनके लिए खुला है कॉंग्रिस सूतरों का कहना है कि विनेश 11 सितंबर को अपना नामांकन दाखिल कर सकती है दूसरी ओर बजरंग पुनिया को कॉंग्रिस का स्टार प्रचारक बनाया जा सकता है बजरंग जगजर की बादली सीट से चुनाव लड़ना चाहते थे लेकिन कॉंग्रिस ने वहां के मौजूदा विधाय कुलदी वक्स का टिकेट काटने से इनकार कर दिया बजरंग को संगठन में कोई महत्वपूर्ण पद दिया जा सकता है और उन्हें हडियाना में प्रचार के जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है इस बीच भारतिये कुष्टी महासंग के पुरवध्यक्ष ब्रिज भूशन सिंग का एक बयान वायरल हो रहा है जिसमें वे आरोप लगा रहे हैं कि उनके खिलाफ जो आरोप लगाए गए थे वे कॉंग्रिस की साजिश थी उन्होंने इसे दिपेंदर हुडा और भुपेंदर हुडा की चाल बताया वहीं भाजपा के पूर मंत्रे अनिल विज ने कहा कि विनेश फोगाट अब देश की बेटी से कॉंग्रिस की बेटी बनना चाहती है गौरतला भिग्य 4 सितंबर को विनेश और बजरंग ने राहूल गांधी से मुलाकात की थी जिसके बाद उन्होंने कॉंग्रिस के राष्ट्री महासाचीब केसी वेनू गोपाल से भी बातचीत की हाला के इस मुलाकात की विस्तुर जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है कॉंग्रिस सूतरू के मुताबिक केंद्रे चुनाव समिती की बैठक में भुपेंद्र हुटा ने विनेश पोगाट और बजरंग पूनिया को टिकट देने की वकालत की थी उन्होंने कहा था कि पहलवानों के साथ खड़ा होने से हर्याना में कॉंग्रिस को समर्थन मिलेगा विनेश पोगाट को तीन सीटों का उफर दिया गया है चर्की दादरी की दादरी, बाटा और जिंद की जुलाना वहीं बजरंग पूनिया को जजजर की बागी, भीवानी, बहदुरगट और सोनीपत की राई सीट से विकल भी गए गय थी अभी अंतिम निर्नया शाम को गेंदरी चिनाव समीधी की बैठक में लिया जाएगा झाल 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 झाल